दोस्तो ये बात है 2nd World War के समय की जब फ्रांस ने जर्मनी के खिलाब भयानक लेबंदी कर रखी थी और नाजी से ना हमला नहीं कर पा रही थी तब हिटलर ने ऐसी तोप बनवाई जो देखने में कई मंजल के बराबर थी और इस तोप का नाम रखा गया स्वेरर गुस्ताओ जो 80 cm कैलिबर की रेलवे गन थी दोस्तो इस तोप का इस्तमाल जर्मनी ने 1941 से 1945 तक किया और जर्मनी ने ऐसी स्रिप दो ही तोपे बनाई थी वहीं ये तोप किसी भी वार में इस्तमाल होने वाली सबसे ज़्यादा कैलिबर का हथ्यार थी साथ ही ये दुनिया की सबसे भा टालियन तेनात रहती थी वहीं इसमें लगने वाली गोले का वजन साथ टन होता था ये तोप 30 से 45 मिनट में एक गोला दाखती थी यानि दिन भर में करीब 14 गोले दाख सकती थी और इसकी मैक्सिमाम फाइरिंग रेंज 47 किलो मेटर थी बाद में इस तरह के तोप की निकल क कई देशों ने की लेकिन इस तोप ने जो इतिहास